आईए सबसे पहले उत्राखन के मुख्य मंतरी पुश्कर सिंग धामी को सुन लेते हैं गुनोनी करकर किसी भी कीमत पर सहने योग्य नहीं है ब्रदास करने योग्य नहीं है इसलिए हमारा हर संभा प्रयास रहेगा कि उनको कठोर से कठोर सजा मिले और ऐसे समय में हम पूरी सरकार उनके परिवार के साथ है हर सम्भा जो भी सायता हो सकती है वो हम लोग आगया करेंगे नवस्कार मिना नाम नकुल्चत रुमेदी है और आप देख रहे हैं एन भारा उत्रकंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंधामी को आप सुन रहे थे यह बयान बहुत पुराना है लेकिन आज मैं यह बयान आपको इसलिए सुना रहा हूं क्योंकि यह बयान आज सुनना बहुत आवश्यप हो जाता है 18 सितंबर 2022 का वो दिन मैं आपको दिखाता हूं तस्वीरों में 18 सितंबर 2022 का वो दिन जब उत्रकंड की बेटी अंकिता भंडारी की हत्या कर दी गई थी उसे नहर मफिक दिया गया था एसे घटना के बाद पूरे उत्रकंड में गुस्ता था पूरे उत्रकंड शरकों पर था बीजेपी नेता के बेटे कुल्कित आर्रे पर इसे पूरी घटना को अंजाम देने का रोप लगे थे इसके अलावा उन वी आई पीस के चक्कर में अंकिता भंडारी की हत्या की गई थी जिनको स्पेशल ट्रीट्मेंट देने के लिए अंकिता पर दवाब बनाय जा र रही हो बलकि मैं तो एक साल पुराने उस घटना क्रम पर पहुत जा रहा हूं जब पूरा उत्त्रा खंड गमगीन था हम सभी को गुष्चा रहा था कि एक बेटी के साथ यह हुआ जो अपने गाउं से निकल कर नौकरी करने के लिए गई थी और आज यह मुद्दा में इसलिए उठा रहा हूं क्योंकि एक साल होने वाला है पूरा एक साल होने वाला है अभी अगस्त चल रहा है अगले महिने पूरा एक साल होने वाला है पूरे एक साल में एक आरोपी को अंदर किया है पुलके तारे को उसकी अलावा इस पूरे माम लगता है हम यह कर देते हैं एक मिनट लगता है हमारी डबल एंजन की सरकार यह कर देती है और यकीनन जब अंकिता के साथ यह सब कुछ हुआ था तो लग रहा था कि भाई अब उत्राखंड की सरकार जो पूरा तरीके से सीरियस है वहां पर पहुंच रहे हैं अब वी आईप भी जल्दी सजा पाएंगे लेकिन एक साल बीतने वाला है उत्राखंड की जामबास पोलिस डीजीप उत्राखंड के उत्राखंड के हिंदुवादी नेता पुरुषकर संग्धामी एक बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए कोई जद्व जहद करते हुए नहीं दिखाई दे ठीजेर नहीं होते तो अब तक वियाईपी लोगों कंनाहीं सामने आ जिरों ने पहार की बेटी अंगिक भंडारी की हथ्या थी उस बेटी की बीरदी मतब हमारे पास केंद्र की सारी एजेंसी से हमारे पास पूरा बढ़ा सिस्टम है लेकिन अब तक हम विएईपी का पता नहीं लगा पाए है और विएईपीश का जिन विएईपीश चक्तर में उत्रखंड की बेती अंकिता भंडारी कि हात्या की गई है है राडी की बहुत बड़ी बात है यह और है राडी इसी बात की है क्या करो हम लोग कर क्या रहे हैं उत्राखंड में अर्सी लागू होगा माफ कीजिए उत्राखंड में यूशी सी लागू होगा बहुत अच्छी बात है उत्राखंड में मजारें प्रश्रा नहीं है बीच को उन्होंने आरोप भी लगाया और बताया भी कि हमें डर है कि इस पूरे मामले की सही जांच नहीं हो पा रही है यह लोग कहा है इनके विए पी कहा है अंकिता भंडारी बच्ची के हथ जारे कहा है पुलकितारे को अंदर डाल रखा है ठीक है फु धिफन जाईएप धुखक को करेंगे तो आपको आपको बोट करेगी लेकिन उस जनता को यह कौन बता करेंगा कि ये वियाईपी हत्यारे वियाईपी कहीं सी सिस्टम का तो हिस्ता नहीं हो कहीं हो इसी सिस्टम के लोग तो नहीं थे जिनकी वज़ा से उत्राखन और पहार की बेट्रियां के तब भंडारी मारी गई उसकी हत्या कर दी गई ये तमाम सवाल, आब उत्रकंगी जंता पर मचोड़ता हूँ, और मैं उत्रकंगी जंता नहीं, देश की जंता से भी ये बोलना चाहता हूँ, कि खून में उबाल ऐसा रखिए कि अगर दर्द हुआ है तो उस दर्द के निवारन तक हम न रुकें उस दर्द के निवारन के समस्या के समधान तक हम न रुकें लेगिन हम लोग करते क्या है चार दिन चिलाएंगे प्रदर्शन करेंगे हंगामा करेंगे हम यह कर देंगे हम लेकिन बीजर्पी के नाम आगे लाने में जिस तरीके से उस तरीके से आप तो काम कर लेजिए चलिए आपको सुनाते हैं दौरा बयान पुस्क्राश्चिक धामी के और दौर का बयान अकीता इस गाओं की बेटी है अपने मावाब की बेटी है पूरे उत्राखंड की बेटी है हमारी बेटी है उसको न्याय मिले उसके न्याय के लिए जो भी जरूरी कारवाई है वो सारी की सारी हम करेंगे क्योंकि उत्राखंड राज्य के अंदर इस प्रकार का जगन ने अप प्रिवार के साथ है रसमभा जो भी साहता हो सकती है वो हम लोग आगे आकर करेंगे हम अभी विकाज हमारा एविदेंस कैसे हमें मिल रहे हैं वैसे हम आगे बढ़ेंगे हमारा पूरा प्रियास रहेगा हंड़ेट परसंट कितना भी अक्यूजड है इसमें हमारा पूरा प्रियास रहेगा यह मुकदमा है हम फॉस्ट्रा कोट में भी इसको लेके जाएंगे सो दर्ट उनको जल्दी भी न्याय मिले तो कुल मिलाकर कहने का मतलब यह है कि सिस्टम अपनी मनमानी करता है पहले भी करता रहा था आज भी कर रहा है मोदी जी के आने के बाद भी कुछ नहीं बतला है हरी श्ट्रावत के जाने के बाद भी कुछ नहीं बतला है कहते हैं कि सिस्टम अपने तरीके से काम करता है वो नेताओं को अपने तरीके से चलाता है लेकिन आज सिस्टम जो कर रहा है ना वो लोगों की अकानशाओं से बिल्कुल परे है जो लोग चाहते हैं, जो लोग इस उमीद में निताओं को वोड़ देते हैं कि उनके साथ इंसाफ होगा, अगर उन लोगों के साथ इंसाफ नहीं होगा, प्रदेश की जनता के साथ होगा उनके भरोसे के साथ धोपा होगा नहीं चल पाएगा इसे फिलाल में साथ हुता ही नमस्कार जय हो कि अधिज भी आदिए्टर जादेश में स्कुमारि जार्ट जोग और रहें इतने जिनों से तीन चार जिनों से वहाँ पड़े हैं तो इतने जिनों से इनको घुमार है पर रहा है किन पर पास ही है, सरलोग कांज के लिए लगे हैं तो इस बेटी मिल जा परसंट कितना भी अक्यूजड है इसमें, उनको बिल्कुल मैक्सिमम पनिशमेंट को इंशूर करने के लिए हमारा पूरा प्रिया क्यों को कथोर से कथोर सजा मिले और ऐसे समय है